चंबल सरसों की खेती के लिए पूरे देश में ख्यात है। यहाँ के सरसों तेल की मांग विदेश तक है। इसीलिए बीते दो दशक से चंबल के मुरैना, भिंड और श्योपुर जिलों में सरसों की खेती का रकबा लगातार बढ़ रहा था, लेकिन बीते दो बरस से सरसों के भाव में बढ़ोतरी की जगह गिरावट होने से किसानों का मन इसकी खेती से उचट गया है। चंबल के तीनों जिलों में सरसों का रकबा पिछले साल की तुलना में इस साल पचपन हजार सात सौ सत्रह हेक्टेयर घट गया है। चंबल का भिंड जिला पूरे मप्र में सरसों उत्पादन में अव्वल है। यहाँ पिछले साल सरसों की खेती दो लाख तीस हजार दो सौ पैंतीस हेक्टेयर में हुई, जो इसके पिछले साल से आठ हजार दो सौ पाँच हेक्टेयर अधिक था। इस बार एक लाख अस्सी हजार दो सौ हेक्टेयर में खेती हुई है, यानी रकबा पचास हजार पैंतीस हेक्टेयर घट गया है। इसी तरह पिछले साल मुरैना में एक हजार हेक्टेयर में सरसों की खेती का दायरा बढ़ा, जिसकी तुलना में इस साल एक हजार दो सौ बयासी हेक्टेयर में खेती कम हुई है। श्योपुर में पिछले साल की तुलना में 4,400 हेक्टेयर में सरसों की फसल नजर नहीं आ रही है। बता दें कि अंचल के सवा तीन लाख से ज्यादा किसान परिवारों की मुख्य आय का स्रोत सरसों की खेती ही है। खेतों में सरसों की फसल कम होने के साथ मुरैना में तेल मिल भी बंद होती जा रही है। जिले में 40 बड़ी तेल मिलें हैं, जिनमें से चौंतीस पर ताला लगा है। पाँच छह बड़ी मिल ही चालू हालत में हैं, जो ब्रांडेड कंपनियों को तेल सप्लाई करते हैं। भिंड में पिछले साल दो लाख तीस हजार दो सौ पैंतीस हेक्टेयर में सरसों की खेती हुई। इस बार एक लाख अस्सी हजार दो सौ हेक्टेयर के करीब रकबा रह गया, यानी पचास हजार पैंतीस हेक्टेयर कम में खेती। मुरैना में पिछले साल एक लाख सतहत्तर हजार एक सौ हेक्टेयर में सरसों की खेती हुई। इस बार एक लाख पचहत्तर हजार आठ सौ अठारह हेक्टेयर में बोवनी हुई, यानी एक हजार दो सौ बयासी हेक्टेयर रकबा कम हो गया। श्योपुर में पिछले साल तिहत्तर हजार चार सौ हेक्टेयर में खेती हुई थी। इस साल रकबा उनहत्तर हजार हेक्टेयर पर सिमट गया, यानी चार हजार चार सौ हेक्टेयर कम में खेती। विदेशी तेलों की आवक से दरअसल किसान प्रभावित हैं। साल 2020 से 21 में केंद्र सरकार ने विदेश से आ रहे तेलों पर आयात कर दोगुना से ज्यादा कर दिया था और मिश्रित तेल, ब्लेंडेड oil के लाइसेंस रद्द कर दिए थे। इससे बाजार में सरसों तेल की मांग ऐसी बढ़ी कि इसका भाव दो सौ रुपये किलो पार कर गया। किसानों को एक क्विंटल सरसों का दाम आठ हजार से आठ हजार एक सौ रुपये तक मिला। वहीं दो साल पहले सरकार ने विदेशी तेल पर बढ़ाए टैक्स को कम कर दिया। इससे विदेश से palm, rice bran, palm, canola, soya और अन्य oil की बम्पर आवक होने लगी। विदेशी तेल बाजार में पचहत्तर से अस्सी रुपये किलो के भाव मिलते हैं। इससे सरसों तेल की मांग घटी और सरसों के दाम भी लुढ़कर छह हजार से नीचे आ गया। वर्तमान में सरसों का भाव पाँच हजार तीन सौ रुपये प्रति क्विंटल है। इस प्रकार दो साल में सरसों के भाव दो हजार सात सौ रुपये क्विंटल तक कम हो गए। उधर खाद, बीज, सिंचाई महंगी हो गई। ऐसे में किसानों का रुझान सरसों की खेती से भंग होता नजर आ रहा है।
सरसों व्यापारियों का कहना है कि सरसों का रकबा कई साल से लगातार बढ़ रहा था, लेकिन इस बार लक्ष्य और पिछले साल से भी कम बोवनी हुई है। इसके पीछे का कारण सरसों का दाम कम होना ही है। दूसरी ओर सरकार ने विदेशी तेलों पर टैक्स बढ़ाया तो सरसों तेल की मांग बढ़ी, किसान व तेल व्यापारियों को फायदा भी हुआ, लेकिन जैसे ही विदेशी तेलों की बम्पर आवक शुरू हुई, सरसों तेल का कारोबार ठप हो गया, जिसके चलते मुरैना की अधिकतर मिलें बंद हैं। Bureau report, market times TV.